चलिए आज हम लोग शुरू करते हैं कैपेसिटर से। Okay, AC voltage applied to a capacitor.
हाँ।
ठीक है, तो ये सर्किट डायग्राम है, कोई दिक्कत है? कैपेसिटर को ऐसे दो पैरेलल प्लेट्स कैपेसिटर को ऐसे ही ना दिखाते हैं, तो ऐसे डिनोट किए हैं। इधर हम लोग का कैपेसिटर है, इधर हम लोग का कैपेसिटर है और इधर हम लोग एसी सप्लाई दे रहे हैं।
हाँ।
ठीक है, तो इसमें हम लोग केवीएल अप्लाई कर सकते हैं।
हाँ।
तो इसका जो वोल्टेज होगा एसी वोल्टेज वी बराबर इसको क्या चीज से रिप्रेजेंट करेंगे, V M sine omega T करेंगे ना।
सेम।
वोल्टेज को ऐसे ही दिखाना है। ओके, क्या हुआ?
हाँ।
हम्म, तो देखिए किरचॉफ अब लूप रूल अप्लाई करेंगे। ठीक है, तो आपको कैपेसिटर का वोल्टेज निकालने का एक रिलेशन याद है, वी बराबर क्या होता है, क्यू बाई सी, पढ़े हैं?
हाँ। क्यू पी, हाँ।
हाँ, कहने का मतलब ये जो वोल्टेज है V M sine omega T, ये, ये क्यू बाई सी के बराबर होगा, समझ रहे हैं? तो हम लोग दोनों को इक्वेट कर देंगे या फिर केवीएल अप्लाई करेंगे, किरचॉफ लूप रूल। ओके, समझे कि नहीं समझे?
हाँ।
तो देखिए यही किया है, कैपेसिटर का जो वोल्टेज है वी बराबर क्यू बाई सी होगा, होगा कि नहीं होगा?
समझे। हाँ होगा।
हाँ होगा। ठीक है, अब देखिए अब हम लोग क्या कर सकते हैं, V M sine omega T बराबर क्यू बाई सी, ये भी लिख सकते हैं किरचॉफ लूप रूल से।
हाँ।
कहने का मतलब कि क्लोज पाथ में सम ऑफ पोटेंशियल क्या होता है, जीरो होता है, होता है ना। कहने का मतलब ऐसे इसको रिप्रेजेंट कीजिए, V M sine omega T, V M sine omega T minus Q by C, ठीक है, is equal to क्या हो जाएगा, जीरो, या फिर इसी को ऐसे लिख सकते हैं।
तो
ओके,
हाँ।
हम्म, तो अब देखिए अब हमको करंट निकालना है, ये हो गया वोल्टेज, हो गया ना। तो हम लोग जानते हैं आई बराबर क्या होता है, D Q by D T, पढ़े हैं?
हाँ।
Q, Q बाई टी मतलब rate of change of current with respect to time, वही होता है।
बाई डी टी हाँ।
तो आई बराबर D Q by D T होता है। तो इसमें क्या कीजिए, क्यू को सेपरेट कीजिए। ठीक है, तो यहाँ पे क्यू बराबर क्या हो जाएगा खुशी, इसी इक्वेशन से ऊपर वाले से,
क्यू इक्वल टू अच्छा वी सी।
हाँ वी सी, हाँ वी सी या फिर V, V C into V M sine omega T ना, Q is equal to C into V M sine omega T.
हाँ।
अब इसको डिफ्रेंशिएट कीजिए। ठीक है, तो आई बराबर क्या हो जाएगा, देयरफॉर आई बराबर होगा हम लोग का क्या, D Q upon D T, to, मतलब इसका आर एच एस को भी क्या करना होगा, डिफ्रेंशिएट करना होगा ना, तो डिफ्रेंशिएट कीजिए।
D हाँ।
तो डिफ्रेंशिएशन ऑफ क्या, C V M sine omega T by क्या हो जाएगा, डी टी होगा।
डी हाँ।
तो इसको अगर डिफ्रेंशिएट कीजिएगा तो इधर लेफ्ट साइड में आई हो गया, ठीक है, D Q upon D T को आई लिख दिए, कोई दिक्कत नहीं है। ठीक है, और यहाँ पे सी और वी एम हो जाएगा बाहर, होगा।
कि नहीं होगा?
हाँ।
हाँ, सी वी एम बाहर होगा।
होगा।
और देखिए साइन ओमेगा टी का डिफ्रेंसिएशन होगा क्या, कोस ओमेगा टी ना। और देखिए साइन ओमेगा टी का डिफ्रेंसिएशन कोस ओमेगा टी, और ओमेगा टी को फिर से डिफ्रेंशिएट करेंगे ना अंदर वाले को, तो यहाँ पे और एक ओमेगा आएगा, और एक क्या आएगा, ओमेगा।
हाँ। हाँ।
ये आता है कि नहीं चेन रूल डिफ्रेंसिएशन का पढ़े हैं कोचिंग में? हेलो, चेन रूल पढ़े हैं?
हाँ।
ओमेगा आएगा कि नहीं आएगा बताइए?
हाँ भैया।
ओमेगा आएगा ना बाहर।
आएगा।
हम्म, तो ओमेगा बाहर आ गया, तो ये क्या हो गया, ये हम लोग का हो गया omega C V M cos omega T हो गया ना, ये हो गया करंट, ठीक है।
टी। हाँ।
तो देखिए यही लाया है, लाया है ना यहाँ पे लेफ्ट साइड में।
हाँ। हाँ लाया।
अब यूजिंग रिलेशन कोस, अब देखिए कोस थीटा को हम लोग साइन के टर्म्स में क्या लिख सकते हैं, sine 90 plus theta cos theta ही होता है। देखिए 90 प्लस थीटा आपको ये पार्ट पता नहीं होगा क्योंकि आप ट्रिग्नोमेट्री तो अच्छे से पढ़े नहीं है ट्वेल्व क्लास का, इलेवन क्लास का। तो देखिए क्या होता है, थोड़ा सा बताते हैं, ठीक है। अगर आपको समझ में आता है तो अच्छी बात है, और नहीं आता है तो भी अच्छी बात है, ठीक है। देखिए ये हम लोग का फर्स्ट क्वाड्रेंट होता है कार्टेशियन कोऑर्डिनेट सिस्टम में, जानते हैं ना।
हाँ। हाँ।
ये हो गया सेकंड क्वाड्रेंट, ये वाला हो गया थर्ड क्वाड्रेंट, और ये वाला हो गया फोर्थ क्वाड्रेंट, ठीक है। तो देखिए कभी भी ऐसे प्रॉब्लम रहेगा ना, साइन 90, साइन, देखिए 90 माइनस थीटा तो आप पढ़ चुके हैं कि को, कोस थीटा होता है, ये टेंथ क्लास में पढ़े हैं ना।
हाँ। हाँ।
लेकिन अगर यहाँ पे 90 प्लस थीटा हो गया तो ये कोस थीटा कैसे होगा या फिर माइनस कोस थीटा कैसे इसको हम लोग लिखेंगे, ये अभी हम लोग सीखेंगे, ओके, थोड़ा सा, ठीक है। तो आपको याद रखना है इस चीज को सॉल्व कर, इस टाइप का प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए आपको कुछ टर्म्स एंड कंडीशन याद रखना होगा।
हाँ।
ये जो फर्स्ट क्वाड्रेंट है इसमें जितना भी ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियो आएगा वो होगा ऑल पॉजिटिव। क्या होगा, ऑल इसमें पॉजिटिव, ठीक है।
और पॉजिटिव।
और इसमें क्या होगा, साइन और कोसेक, क्या कोसेक, ठीक है।
पॉजिटिव।
और इसमें कोस और सेक, और इसमें हो जाएगा टेन और कोट, टेन और कोट पॉजिटिव, जो जो नाम लिखे वो सब पॉजिटिव होगा, ठीक है।
और
बाकी इसमें क्या होगा, नेगेटिव। और एक बात या, क्या याद रखना है कि ये जो एक्स एक्सिस, जैसे कि देखिए एक्स एक्सिस है तो यहाँ पे एंगल हम लोग का जीरो बनेगा, यहाँ पे बनेगा 90 degree pi by two, okay.
नेगेटिव।
यहाँ पे बनेगा 180 डिग्री मतलब पाई, ठीक है।
हाँ।
और इसको बोलेंगे 270 डिग्री, नौ तिया सत्ताईस होता है, नाइन नाइन थ्री जा ट्वेंटी सेवन, तो इसको लिखेंगे three pi by two, three pi by two को भी सोल्व कीजिएगा तो टू सेवेंटी आएगा, ओके।
हाँ।
हम्म, क्योंकि एटीन थ्री जा होता है फाइव फोर्टी, फिफ्टी फोर होता है, तो एट वन एटी थ्री जा five forty by two, two seventy हो जाएगा। तो इस टाइप से हम लोग दिखाते हैं। और फिर अगर फिर वापिस से अगर एक चक्कर लगा के आ गए यहाँ तक, ठीक है, तो इसको बोलेंगे टू पाई, क्या बोलेंगे, टू पाई, ठीक है।
हाँ। टू पाई।
हम्म। और, और एक बात क्या याद रखना है कि ये जो एक्स एक्सिस है, कौन सा एक्सिस, एक्स एक्सिस, ठीक है, ये चेंज नहीं करता है।
एक। हाँ।
क्या चीज याद रखना है, do not change, okay. Trigonometry का थोड़ा सा सॉल्व करने का बता रहा है क्योंकि आप बायो का स्टूडेंट है इसीलिए, ठीक है।
हाँ।
इसमें क्या याद रखना है, एक्स एक्सिस डू नॉट चेंज, ठीक है, डू नॉट या फिर
हाँ।
डू नॉट चेंज, और वाई एक्सिस क्या करता है, चेंज करता है, ठीक है।
हाँ।
तो देखिए आप कैसे सोल्व करना है, जैसे कि साइन 90 प्लस थीटा बोला, ठीक है, तो 90 से प्लस जाएँगे तो कौन सा क्वाड्रेंट में जाएँगे खुशी, सेकंड, ओके।
लेकिन
अब चूँकि 90 से जा रहा है, 90 से जा रहा है मतलब वाई एक्सिस का बात हो रहा है, वाई एक्सिस हमेशा क्या करता है, चेंज करता है, ओके। तो 90 से प्लस जा रहा है, ठीक है, तो चेंज होगा तो साइन, और ये बात को हमेशा याद रखना कि साइन चेंज होता है हमेशा क्या चीज में, कोस में ना, साइन चेंज होता है किसमें, साइन होता है कोस में, ठीक है, टेन होता है कोट में, ठीक है।
हाँ। कॉस में हाँ। कॉस में।
और इसी टाइप से आपको याद होगा नाइन क्ला, टेन क्लास में जो पढ़े होंगे कौन किसमें चेंज होगा, वही बात को रखना है, ठीक है।
हाँ।
तो अब देखिए आ,
हाँ।
साइन 90 प्लस थीटा कौन सा में जा रहा है, सेकेंड क्वाड्रेंट ना, हेलो, हाँ, तो सेकेंड क्वाड्रेंट में सिर्फ क्या क्या पॉजिटिव रहता है, साइन और,
सेकंड क्वाड्रेंट हाँ। हाँ भैया। साइन और कॉस।
आज अर्चना बुक छूटा हुआ है, आ जाओ, तुम्हारा सोशल साइंस और कुछ बोल रही थी, अरे क्लास ले रहे हैं गुरु, हाँ बोलो बोलो जल्दी बोलो।
कॉस है कॉस है।
हेलो।
हाँ भैया।
हम्म, तो साइन 90 प्लस थीटा मतलब कोस थीटा, तो क्या इसमें कोस है सेकंड क्वाड्रेंट में, देखिए तो साइन और कोसेक सिर्फ है ना, कोस नहीं ना है,
नहीं। हाँ।
हम्म, तो कोस नहीं है तो इसमें हो जाएगा नेगेटिव, ठीक है, तो यहाँ ये हो जाएगा हम लोग का क्या, माइनस कोस थीटा ना,
हाँ।
हम्म, ठीक है, यहाँ पे कोस थीटा प्लस में लिखा है क्या, क्या किया है, अच्छा कोस थीटा कोस को साइन के टर्म्स में लिखा है ना। हेलो, रुके रुके रुके, इसमें देखने दीजिए हम लोग को पहले ये प्रॉब्लम क्या है, अब इसी के अकॉर्डिंग हम लोग का बन जाएगा खुशी, ओके।
हाँ।
देखिए यहाँ पे, देखिए यहाँ पे क्या लिखा गया है, कोस ओमेगा टी को ना, मतलब कोस थीटा, ओमेगा टी को भी हम लोग थीटा मान लेते हैं, ओके।
हाँ।
तो हमको अभी सॉल्व करना है साइन 90 प्लस थीटा का, क्या सॉल्व करना है, आ, साइन थीटा प्लस 90 है या फिर 90 प्लस थीटा, ओके। तो साइन 90 प्लस थीटा, तो देखिए, तो देखिए साइन, सुनिए सुनिए खुशी, आ, साइन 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 90 प्लस थीटा कर रहे हैं ना, तो साइन यहाँ पे है ना सेकंड क्वाड्रेंट में, तो साइन रहेगा तो पॉजिटिव होगा, इसीलिए प्लस कोस थीटा होगा इसमें, ओके।
हाँ। हाँ भैया। हाँ।
नहीं समझे, समझे?
लेफ्ट साइड वाला को हम लोग को देखना है। ओके, थोड़ा इसमें दिमाग लगाना होगा आपको डीप में, हम जल्दी में समझाए हैं।
हाँ।
तो ऐसे ही अगर आपको कोई दूसरा प्रॉब्लम दे देगा, suppose cos 90 plus theta, okay, तो देखिए कोस वाला क्या इसमें है, कोस वाला राइट साइड वाला को तभी हम देख रहे थे गलती से, ठीक है, लेफ्ट साइड वाले को देखना है।
हाँ।
ओके, लेफ्ट साइड जिसको चेंज कर रहे हैं, ठीक है, उसको यहाँ से मैच कराना है। तो कोस 90 प्लस थीटा क्या हो जाएगा, माइनस साइन थीटा, क्या होगा, माइनस साइन थीटा। तो ऐसे हम लोग डिसाइड करते हैं।
माइनस साइन थीटा।
ऐसे ही अगर कोई पूछ देगा टू पाई प्लस थीटा, जैसे कि sine two pi plus theta, ठीक है, तो टू पाई में अगर प्लस करेंगे तो क्या होगा खुशी, फर्स्ट क्वाड्रेंट में आएंगे, टू पाई से प्लस ऊपर जाएंगे तो फर्स्ट क्वाड्रेंट, ठीक है। और चूंकि टू पाई कौन सा एक्सिस है, एक्स, एक्स एक्सिस है ना, तो एक्स एक्सिस चेंज नहीं होगा, तो यहाँ पे होगा साइन थीटा।
हाँ।
ओके, ऐसे सोल्व करते हैं ट्रिग्नोमेट्री को। ओके, तो यहाँ पे वही दिमाग लगा के यहाँ पे लिखा है, ठीक है, ये वाला फॉर्मूला, और ये नहीं तो आप डायरेक्ट रख लीजिए जैसे करना है।
हाँ।
तो सा-, इसको हम लोग क्या लिख सकते हैं, कोस ओमेगा टी। तो आई बराबर क्या मिला, अच्छा रुकिए रुकिए रुकिए,
कॉस आई बराबर।
I am, अच्छा साइन के टर्म्स में लिखा ना, हाँ कोस ओमेगा टी की जगह में इसको पुट कर दिए ना।
हाँ।
और ये जो हम लोग का ओमेगा सी, आ, ओमेगा सी वी एम है ना,
हाँ। हाँ।
इस, इसको क्या लिखा गया है, I am लिखा गया है यहाँ पे ना, हम्म, यहाँ पे बताया गया है कहीं पे, हाँ I am बराबर ओमेगा सी वी एम, देखिए नीचे में लिखा है।
हाँ। I am. हाँ।
हम्म, इसको क्या बोलते हैं, एम्पलीट्यूड ऑफ ऑसिलेटिंग करंट, ठीक है, समझ रहे हैं।
हाँ।
तो I am बराबर ये हो गया ओमेगा सी वी एम, या फिर ऐसे भी लिखते हैं इस तरीके से।
हाँ।
ये ओमेगा सी जो ऊपर में मल्टीप्लाई में था इसको वन बाई ऐसे भी लिख दिया। देखिए I am बराबर, इसको रेड पेन से लिखते हैं, आज जल्दी इरेज नहीं हो रहा है जो चीज लिख रहे हैं, पता नहीं, रुकिए एक सेकेंड। तो I am बराबर क्या होता है खुशी, ओमेगा सी वी एम, या फिर इसको ऐसे लिख सकते हैं V M by, uh, one upon omega C. Okay,
ठीक है।
समझे कि नहीं समझे?
हाँ समझे।
ठीक है। और देखिए वन अपॉन ओमेगा सी जो होता है ना, देखिए चूंकि देखिए इसको, अ, खुशी, अ, हम लोग जानते हैं आई बराबर क्या होता है, V equals to I R होता है ना, आई बराबर होता है वी बाई आर होता है।
हाँ।
तो यहाँ पे वन अपॉन ओमेगा सी जो है ना, ये रेजिस्टेंस के जैसा काम कर रहा है, ठीक है।
हाँ।
वन अपॉन ओमेगा सी किसके जैसे काम कर रहा है, रेजिस्टेंस के जैसा, ठीक है, ठीक है।
ऐसा हाँ।
तो ये, उसी को एक्सी बोलते हैं। एक्सी किसको बोलते हैं, वन अपॉन ओमेगा सी को। ओके, समझे कि नहीं समझे?
ठीक।
हम्म, और इसी का यूनिट होता है क्या, तो कहने का मतलब इसको ऐसे भी लिख सकते हैं, I am बराबर वी एम बाई एक्सी लिख सकते हैं।
हाँ समझे।
इसके जगह में सब्स्टिट्यूट करेंगे तो नहीं समझे कि सम, फिर से बताएं, समझ गए?
हाँ। समझे।
हम्म, अब देखिए आगे, यहाँ पे वही बताएगा, एसआई यूनिट इसका भी क्या होगा, एक्सी का ओम।
हाँ।
ओके, तो अभी हम लोग दो चीज पढ़े हैं, ऊपर में इंडक्टर था तो एक्सएल पढ़े थे, एक्सएल बराबर ओमेगा एल, और एक चीज क्या आप सीखे गुडू, एक्सी बराबर वन अपॉन ओमेगा सी, सीखे ना, दो को चीज याद रखिएगा, दोनों का यूनिट क्या होता है, ओम।
ओ। हाँ। ओम।
ठीक है, ये सब बात रखिएगा माइंड में, पूछ सकता है। अब देखिए पावर निकालना है, पावर बराबर वी आई, ओके, दोनों को मल्टीप्लाई किया गया है। अब इसमें भी देखिए साइन टू ओमेगा टी आ रहा है, सोल्व करने पे आ रहा है, तो इसका एवरेज वैल्यू क्या होगा, एवरेज पावर अगर करेंगे तो जीरो हो जाएगा ना, जहां भी साइन टू ओमेगा टी का
हाँ। हाँ।
साइन टू ओमेगा टी या फिर साइन टू थीटा का एवरेज निकालना होगा वो हो जाएगा जीरो, ठीक है। और अगर सिर्फ साइन ओमेगा टी का एवरेज निकालना है तो कितना होता है, वन बाई टू, जैसे एक निकाले थे ना half L I square inductor में, हम्म, वो सब याद रखना है थोड़ा थोड़ा, ठीक है।
one हाँ। हाँ हाँ।
इंडक्टर या रजिस्टर में निकाले थे, पता नहीं कहाँ कहाँ, देखिएगा हो जाएगा सब। समझ में आ गया कि नहीं आया?
आया।
तो इसमें देखिए कौन लीड और कौन लेग कर रहा है, तो वोल्टेज और करंट का पहले आप इक्वेशन देखिए, अपने पता चल जाएगा, नहीं पता चलेगा।
हाँ चलेगा।
तो वोल्टेज को तो हम लोग ऐसे ही दिखाते हैं, ठीक है। तो करंट को देखिए, करंट को साइन के टर्म्स में क्या लिखे हैं, I M sine omega T plus pi by two है ना, उसमें देखिए माइनस में था ना, इससे पहले हम लोग का इंडक्टर में था कि नहीं खुशी?
हाँ।
तो इसमें जो है करंट लीड कर रहा है, कौन लीड कर रहा है, करंट लीड कर रहा है बाई कितना, पाई बाई टू।
हाँ माइनस। Current lead.
तो ग्राफ में करंट आगे बढ़ रहेगा, समझ रहे हैं? तो ग्राफ में देखिए करंट आगे है थोड़ा सा, देखिए है ना,
हाँ। हाँ।
हम्म, इसमें करंट आगे है, तो इसका ग्राफ इस टाइप से बनाता है, और फेजर भी वैसे ही बना सकते हैं अकॉर्डिंगली, ठीक है। तो देखिए आ,
हाँ।
जैसे कि एक पॉइंट लिया ओमेगा टी वन, ठीक है, ग्राफ में, ठीक है। तो ओमेगा टी वन पे देखिए यहाँ पे ये हम लोग का जो नीचे वाला है वो है करंट का, डॉटेड लाइन से क्या चिका है,
हाँ। करंट का।
करंट, ठीक है। और ये ब्लू वाला है वोल्टेज का, ओके,
हाँ।
यहाँ तो लिखा हुआ है वी और आई लिखा हुआ है, ठीक है, वोल्टेज और करंट का है। तो बस ऐसे ही आपको ग्राफ बना देना है, ठीक है। दोनों के बीच में डिफरेंस कितना का रहेगा, पाई बाई टू का, और पाई बाई टू करंट हम लोग का आगे रहेगा, ठीक है। तो ओमेगा टी वन पे एक लाइनिंग देंगे और उसी ल-, उसी के पैरेलल दो लाइन बना देंगे, ठीक है। तो ये हो जाएगा हम लोग का एक वी वोल्टेज का हो जाएगा ऊपर वाला V M sine omega T one, और करंट का क्या हो जाएगा, I M sine omega T one plus pi by two होगा ना, हाँ?
हाँ।
और दोनों के बीच में फेज डिफरेंस है पाई बाई टू का, ठीक है।
हाँ।
तो अगर सपोज हम लोग यहाँ पे वोल्टेज को दिखा रहे हैं और इसका एंगल बन रहा है ओमेगा टी वन, तो इससे पाई बाई टू क्या लेंगे, इधर इस साइड में अभी दिखाना होगा क्योंकि ये लीड कर रहा है, समझ रहे हैं, क्योंकि इधर ही आएगा, 90 डिग्री बनाएंगे तो इधर ही लेगा, तो इसीलिए इधर आ जाएगा हम लोग का करंट।
हाँ।
तो ये हो गया फेजर रिप्रेजेंटेशन। ओके, तो ये बना के देखिएगा, हो जाएगा।
हाँ।
यही बस बोल रहा है, लीड और लेग वाला बात बता रहा होगा यहाँ पे, और पावर जीरो होता है, बस कहानी खत्म हो गया। और देखिए सिलेबस में इसके बाद क्या पढ़ना है देख लीजिए, नहीं तो यहाँ पे पढ़ने को बहुत कुछ है। एलसीआर सर्किट है था शायद ना, है ना,
हाँ। LCR सर्किट रुकिए एक बार चेक कर।
हम्म हम्म था था हमको याद है, कल देखे थे।
हाँ था शायद।
हम्म, चलिए इसको बस पढ़ लेते हैं, उसके बाद देखेंगे सिलेबस। तो देखिए ये हम लोग का AC Current है, ठीक है। एलसीआर का मतलब क्या होता है, एल फॉर इंडक्टर, एल किसके लिए है,
हाँ, इंडक्टर के लिए।
सी फॉर Capacitor, ओके, और आर फॉर, आर फॉर क्या,
हाँ। Are resistance.
Resistor. हम लिखे हैं, नहीं दिखाई दे रहा है, आता है कि नहीं?
हाँ आ रहा है।
हाँ, तो अगर हम लोग केवीएल अप्लाई करेंगे, किरचॉफ वोल्टेज रूल, ठीक है, तो यहाँ का जो वोल्टेज है, ठीक है, इन तीनों के वोल्टेज के बराबर होगा, सम के पोटेंशियल के बराबर होगा कि नहीं? नहीं समझ रहे हैं, ठीक है।
हाँ होगा।
तो इंडक्टर का वोल्टेज क्या होता है, L D I upon D T होता है ना, इंडक्टर में जो वोल्टेज है। और रेजिस्टर के लिए क्या होता है, I R, V equals to I R, पढ़े हैं रेजिस्टर के लिए, हेलो।
हाँ पढ़े।
और Capacitor के लिए Q by C, V equals to Q by C, पढ़े हैं ना Capacitor के लिए।
हाँ भैया, हाँ पढ़े हैं।
हाँ, तो बस वही है, लिखा है ना वही कि नहीं है।
हाँ।
हम्म, तो ये वाला इक्वेशन में कोई डाउट, तीनों का वोल्टेज को वी के बराबर दिखा दिया, कोई दिक्कत
नहीं।
नहीं है, ठीक है। अब हम लोग आगे बढ़ते हैं, ठीक है। तो देखिए इसका दो टाइप का सॉल्यूशन है, ओके। एक है
हाँ।
एनालिटिकल सॉल्यूशन और एक क्या है डायरेक्ट मेथड। देखिए क्या है, फेजर, फेजर सॉल्यूशन है, ठीक है। तो दो तरीके से इसको सॉल्व किया जाता है, एक फेजर और एक एनालिटिकल। दूसरा क्या है, एनालिटिकल में हम लोग इक्वेशन के हेल्प से सॉल्व करते हैं, ठीक है।
हाँ।
हम्म, तो दो टाइप का इसमें सॉल्व किया गया है। तो पहला है फेजर फॉर्म। तो हम लोग क्या जानते हैं, वी सी that, देखिए यहाँ से पढ़ते चलिए तब क्लियर होगा, थोड़ा सा पढ़ना पड़ेगा हम लोग को। We see that resistor, inductor और Capacitor सीरीज में है तीनों, है कि नहीं?
हाँ।
Hello, therefore the AC current in each element is same.
हाँ भैया।
तो देखिए सीरीज में कोई भी अप्लायंस रहता है तो करंट सेम रहता है, पता है कि नहीं?
हाँ। हाँ हाँ पता।
हाँ, जानते होंगे, ठीक है। सीरीज में कोई भी अप्लायंस रहेगा, जैसे कि यहाँ पे I current flow कर रहा है तो यहाँ भी क्या होगा, I current, और यहाँ भी I current, okay.
I current.
तो पहला लाइन क्लियर हो गया कि सार सब में करंट सेम रहेगा, the AC current in each element is same, ये बात क्लियर हुआ।
हाँ।
Having the same amplitude and phase, तो मतलब दोनों का एम्पलीट्यूड और फेज सेम है, ठीक है। तो हम लोग मान लेते हैं कि इसमें जो करंट फ्लो कर रहा है I current flow कर रहा है, और I current को हम लोग ऐसे रिप्रेजेंट कर रहे हैं, ऐसे ही मान ले रहे हैं, कंसिडरेशन कर रहे हैं, ठीक है। आई बराबर I M sine sine omega T plus phi, ठीक है, ओके।
हाँ। हाँ।
जहां पे फाई है हम लोग का फेज डिफरेंस, क्या है,
हाँ। फेज डिफरेंस।
फेज डिफरेंस, ठीक है। ओमेगा टी है एंगल, ठीक है, तो वही लिखा है। तो फाई फेज डिफरेंस है किसके किसके बीच का, वोल्टेज और करंट के बीच का, ओके।
करंट के। हाँ।
On the basis we have learned in previous section, हम लोग पिछले सेक्शन में कुछ कुछ चीज पढ़े थे डायग्राम के फॉर्म में रिप्रेजेंट करने का, सीखे थे। हम्म, तो देखिए अभी उसी का यूज करना होगा, अगर वो नहीं सीखे होंगे तो फिर ये डायग्राम बनाना मुश्किल है, ठीक है।
हाँ। हाँ भैया।
देखिए कर लेंगे हम लोग। Let I be the phasor representing the current of the circuit given by, ठीक है। तो करंट देखिए तीनों के लिए सेम है, तो हम लोग मान लेते हैं करंट जो है ये देखिए, ये I current हम लोग शुरू में मान लिए, ओके। हेलो,
हाँ। हाँ भैया।
I current इस डायरेक्शन में फ्लो कर रहा है, ऐसे ही हम लोग कंसीडर कर लिए, इसी को एक डायरेक्शन मान लिए, ठीक है। इस डायरेक्शन में हम लोग का I current flow कर रहा है, ओके। और इसके बीच का एंगल क्या है, करंट का एंगल हम लोग अभी इक्वेशन में दिखा है ना, ओमेगा टी प्लस फाई है कि नहीं, हाँ है, ठीक है।
हाँ। हाँ। हाँ।
और एक बात आपको पता होगा कि रेजिस्टर में जो फेज डिफरेंस है वो जीरो होता है, होता है कि नहीं।
हाँ।
तो मतलब जिधर करंट होगा उधर ही होगा वोल्टेज रेजिस्टर का, होगा कि नहीं।
हाँ।
तो वी आर भी इसी डायरेक्शन में है, ठीक है, इसीलिए दिखाया गया।
हाँ हो।
कोई दिक्कत
हाँ। नहीं।
नहीं है ना। अब देखिए हम लोग क्या जाने, एक में लीड करता है एक में लेग करता है। अभी हम लोग जस्ट पढ़े थे ऊपर में कैपेसिटर और किसमें, कैपेसिटर में क्या था, करंट का equation plus pi by two था कि क्या था,
हाँ। कैपेसिटर में।
हाँ कैपेसिटर में देखिए आई बराबर क्या निकाले हैं, देखिए आई बराबर I M sine omega T plus pi by two है, है कि नहीं।
हाँ। हाँ।
मतलब करंट लीड कर रहा है बाय the angle कितना, pi by two, okay. Hello,
तो हाँ। हाँ।
आया समझ में, ठीक है।
90 डिग्री। हाँ।
हम्म, तो इसीलिए इसमें क्या दिखाया गया देखिए, <clears throat> Capacitor में जो वोल्टेज होगा और इंडक्टर में जो वोल्टेज होगा, ठीक है, वो हम लोग का जो रजिस्टर, रजिस्टर में जो वोल्टेज होगा एक लीड करेगा और दूसरा क्या करेगा, लेग करेगा, क्योंकि एक में क्या था माइनस पाई बाई टू था, था कि नहीं, और एक में क्या था प्लस पाई बाई टू था ना, sine omega t plus pi by two, इसीलिए ऐसे दिखाया गया है।
हाँ। हाँ। यस।
ये वाला रिप्रेजेंटेशन थोड़ा थोड़ा समझ में आ रहा होगा, ठीक है, धीरे धीरे और क्लियर होगा अच्छे से, तो इसको थोड़ा सा और पढ़िए, अच्छे से क्लियर होगा।
हाँ।
देखिए further let V L V C और V R, V represents the inductor, ये सब वोल्टेज को रिप्रेजेंट कर रहा है रिस्पेक्टिवली, समझ में आ रहा है ना। वी एल रिप्रेजेंट कर रहा है voltage of inductor, V R represent कर रहा है voltage of resistor. Okay hello, अब देखिए यहाँ पे बोल रहा है VC is pi by two behind I, तो वीसी क्या है, पाई बाई टू पीछे होता है करंट के, ठीक है, तो वीसी को देखिए पाई बाई टू बिहाइंड बना दिया, देखिए पीछे वाला को इधर राइट साइड दिखाते हैं और आगे वाला को लेफ्ट साइड, ओके, तभी रिप्रेजेंट किया था ना, इसीलिए वैसे किया, बस यही बस तरीका है, ठीक है।
हाँ। हाँ भैया। हाँ। हाँ।
और ठीक है, तो वी आर एम अगर हम लोग रजिस्टर का वोल्टेज का बात करें, ठीक है, तो ये क्या होता है, I am into R, V C M बराबर I am into X C और वी एल एम बराबर I am into X L.
हाँ।
देखिए ये देख ओम्स लॉ से ही लिया गया है खुशी, ओम्स लॉ से वी बराबर आई आर होता है ना,
हाँ।
और हम लोग क्या जानते हैं कि एक्स सी जो है वो आर के जैसे काम करता है, एनालोगस टू रेजिस्टेंस होता है, पढ़े हैं इन केस ऑफ Capacitor, ठीक है, और एक्सएल काम करता है रेजिस्टर के जैसा इन केस ऑफ इंडक्टर, पढ़े थे।
हाँ।
तो बस ओम्स लॉ से यहाँ पे लिखा गया है, वोल्टेज जो रेजिस्टर में होगा वो I am into are के बराबर होगा, ठीक है, वोल्टेज जो Capacitor में होगा वो I am into X C के बराबर होगा Capacitor में, ठीक है, और वोल्टेज जो इंडक्टर में होगा वो I am into XL, V बराबर आई आर, ओम्स लॉ ही है, ओके। और हम लोग क्या जानते हैं तीनों का पोटेंशियल किसके बराबर होता है खुशी, वी के बराबर होता है,
हाँ। बस हाँ।
हाँ, तो कहने का मतलब वी बराबर ये हो जाएगा, ठीक है, ये इक्वेशन में कोई दिक्कत नहीं है। अब देखिए अब क्या बोल रहा है, this relation represents the represented in since VC and VL are always along the same line in opposite direction, they can be combined single phasor VC plus VL। तो, तो हम लोग क्या कर रहे हैं, दोनों एक ही लाइन में है वीसी और वीएल, है कि नहीं, लेकिन अपोजिट डायरेक्शन में है ना। हेलो, तो इन दोनों को क्या करते हैं, कंबाइन करके एक ही फेजर से दिखाते हैं, देखिए यहाँ पे, ठीक है।
हाँ। हाँ भैया।
नेक्स्ट स्टेज में देखिए फिगर बी, फिगर बी दिखाई दे रहा है।
हाँ।
लो, तो इन दोनों को कंबाइन करके एक ही डायरेक्शन में दिखाया गया है, ओके, एक ही डायरेक्शन में दिखाया गया है, ये इन दोनों के मैग्नीट्यूड के सम के बराबर है, ठीक है।
हाँ। हाँ भैया। हाँ।
वो जिधर भी है, या तो लेफ्ट साइड आएगा या फिर राइट साइड आएगा, तो इधर ही दिखा दिया है, मान लिया है कि इधर आ रहा है, ठीक है। ये समझ में आया? तो आप देखिए दो वेक्टर है, एक वेक्टर इस डायरेक्शन में है, एक वेक्टर इस डायरेक्शन में है, तो दोनों का आ, आ, क्या बोलते हैं उसको, भूल गए हम, दोनों का क्या बोलते हैं इक्विवेलेंट, जो क्या बोलते थे उसको भुला गए हम, रिजल्टेंट ना, दोनों का रिजल्टेंट इसके बीच में होगा।
हाँ।
ये हो गया वी, हेलो, हाँ, तो ये अगर वोल्टेज हो गया तो ये क्या हो गया, ये फाई हो गया, ठीक है, और ये हो गया ओमेगा टी।
हाँ। हाँ भैया।
तो देखिए इसमें क्या निकाला है, थोड़ा सा दिमाग लगाया है, और हम लोग का टाइम शायद हो गया है ना, कितना बजे शुरू किए हैं, हेलो, हम्म, लगभग हो गया, कभी भी कट सकता है, अच्छा नहीं तो फिर से ज्वाइन करना होगा, ठीक है, हम्म, करा देंगे।
हाँ लगभग। हाँ भैया। हाँ।
तो देखिए इसको अब थोड़ा सा समझना होगा, वो वाला डायग्राम समझ में आ गया, ठीक है।
हाँ।
अब देखिए V square M is equal to V R M square plus ये स्क्वायर, ये पाइथागोरस थ्योरम लगा रहा है, कैसे लगा रहा है उसको देखिए, इसको पढ़ना होगा।
हाँ।
This relation is represented by figure B, इसको रिप्रेजेंट किया है फिगर बी में, अभी हम लोग देखें। Since VC and VL are alo-, along the same line in opposite direction, they can be combined to form single, uh, single vector. समझ में आ गया। Which has magnitude, अगर इसका मैग्नीट्यूड का बात करें तो voltage in capacitor minus voltage in inductor. Since voltage represent as hypotenuse of right angle triangle, तो ये एक राइट एंगल ट्रायंगल के रूप में रिप्रेजेंट किया जा रहा है, तो इसमें पाइथागोरस थ्योरम लगाया है। अच्छा डायग्राम में देखिए क्लियर हो जाएगा क्या लिखा है, हाइपोटेनस ले रहा है वीएम को ना, तो देखिए वीएम किधर है,
हाँ।
वीएम इधर है ना, हेलो, हाँ वीएम इधर है और इधर ये है ना <clears throat> वीसी प्लस वीएल, अच्छा
ये मिल हाँ। हाँ भैया। हाँ।
और वीआर इधर है। तो देखिए वेक्टर में आप सीखे होंगे खुशी, आ, वेक्टर में शिफ्टिंग आपको।